हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आप सभी के साथ में ज़बरदस्त Chicken Boti Kabab बनाने की बहुत ही सिंपल सी रेसिपी। इसे आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इसके साथ में एक डिप बनाएँगे जो बहुत अच्छी लगती है। तो दोनों का कॉम्बिनेशन ज़बरदस्त है फ्रेंड्स, एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई करें। चलिए कैसे बनाना है सीख लेते हैं। सबसे पहले बोटी कबाब का मसाला बनाना है, जिसके लिए मैंने यहाँ पे धनिया, काली मिर्च, लौंग, दालचीनी का टुकड़ा, साथ ही पोस्ता दाना लिया हुआ है एक छोटे चम्मच, ज़ीरा एक छोटे चम्मच, दो तेज़ पत्ता, तीन लाल सूखी हुई मिर्च है, दो साथ में हरी मिर्चें भी लेनी है हमें। और ये जो सारे मसाले हैं इन्हें ड्राई रोस्ट कर लेना है। यहाँ पे मैं हाफ़ के जी चिकन से बना रही हूँ ये रेसिपी, तो मसाले हमें इसी तरह से एक एक छोटे चम्मच ही लेने हैं। काली मिर्च मैंने कुछ आठ दस पीस ली है, एक दो लौंग और एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा है। अब यहाँ पे पाँच पीस काजू और पाँच छः पीस बादाम लेना है। साथ में हमें कोकोनट का पाउडर एक छोटे चम्मच लेना है। और ये जो सारे धनिया वगैरह है ना, वो सब एक एक छोटे चम्मच लीजिएगा। मसाले को कुछ सेकंड रोस्ट कर लीजिए और अभी इसे प्लेट में निकाल कर थोड़ा ठंडा कर लीजिए। इन मसालों की रोस्ट होने पे अच्छी सी खुशबू आने लगती है, तब तक ही हमें इन्हें रोस्ट करना है। जब थोड़े ठंडे हो जाएँ तो ग्राइंडर जार में डालिए। इसके साथ ही इसमें दो प्याज को फ्राई कर कर डाल देना है। तो तली हुई प्याज डाल दी है मैंने और अब थोड़े पानी के साथ में इसको ग्राइंड कर पेस्ट बना लेंगे। अब यहाँ पे मैंने बोटियाँ काट कर रखी हुई हैं चिकन की, बोनलेस चिकन ली है हाफ़ के जी। इस तरह से छोटे छोटे पीसेज में कट कर कर रखा है। इसमें अब हमें दो बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालना है। इसके साथ ही इसमें हमने जो मसाला तैयार किया अभी, सारे मसाले को ग्राइंड किया है, बिल्कुल फाइन सा पेस्ट बनाकर ये डाल दिया है यहाँ पे। अब इसमें हमें डालना होगा दही। तो दही मैं यहाँ पे वन थर्ड कप अराउंड ढाई चम्मच डाल रही हूँ। इसके साथ ही इसमें हमें नमक डालना है। तो नमक यहाँ पे दो छोटे चम्मच या टेस्ट के अकॉर्डिंग रखिएगा। तो ये सारे मसाले अब हमें हाथों से मिला देने हैं। चिकन में हमें कुछ एक्स्ट्रा और चीज़ें नहीं डालनी है, बस यही चीज़ डालनी है। सारी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिला दिया है। जब ये मिक्स हो गई हैं तो अब इसमें मैं बाइंडिंग एजेंट डाल रही हूँ, जिसमें दो स्पून मैं ले रही हूँ रोस्टेड चना पाउडर प्लस एक पिंच मैंने फूड कलर लिया है। और बस इसे अच्छे से हमें मिला देना है और मिलाकर अभी इसे हमें अच्छे से ढककर रख देना होगा। उससे पहले इसके ऊपर हम लोग डालेंगे दो टेबल स्पून गुनगुना तेल। ये वही तेल है जिसमें हमने प्याज फ्राई करी है, तो ये ऑयल को थोड़ा गुनगुना कर कर आप इसके ऊपर डाल दीजिए और अभी इसे ढककर आधे घंटे के लिए साइड पर रख दीजिए। आधे घंटे बाद में बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त से कबाब बनने वाले हैं हमारे। तो अब जब आधा घंटा हो गया है तो अब मैं सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से एक बार इकट्ठा मिला दे रही हूँ और यहाँ पे खुशबुएँ बहुत ही ज़बरदस्त सी आ रही हैं। अब यहाँ पे आपने क्या करना है, एक वुडन सीख लेनी है और इस तरह से बोटियों को उसमें डाल देना है। तो ये देखें, बस जिस तरह से हम लोग कबाब बनाते हैं उसी तरह से इसमें हमें इसको अरेंज कर देना है। तो एक एक सीख पे हमें इस तरह से सारी बोटियों को डाल देना है।
ये देखिए, ज़्यादा बड़े साइज़ की बोटियाँ मैंने नहीं रखवाई हैं, बिल्कुल छोटे छोटे पीसेस में कटवा लिया है, जिससे इनको सिकने में भी आसानी होगी, सारे एक साइज़ के हैं। तो मज़े से सारे सीख हमारे बनकर तैयार हो चुके हैं। देखिए, इस तरह से सारे सीख मैंने बना लिए हैं। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, एक फ्राइंग पैन लेनी है जिसमें हमें दो से तीन चम्मच तेल चाहिए होगा और बस इस तेल को गर्म करने के बाद में हमें इस तरह से बोटी कबाब को अरेंज कर देना है, जो कि हमने सीख में लगा कर रखी है। अगर आपके पास में सीख नहीं है ना फ्रेंड्स, तो आप तेल में डायरेक्ट सारा मैरिनेशन का मसाला चिकन के साथ में डाल सकते हैं। तो यहाँ पे स्पेस बनाकर मैं पूरा ही जितना प्रिपेयर किया है सीख सारा डाल दे रही हूँ। एक साइड से पाँच मिनट तक मीडियम हाई फ्लेम पे इसको सिकने देते हैं, फिर इसकी साइड चेंज करेंगे। देखिए एक तरफ से कितना प्यारा गोल्डन सा कलर आने सा लगा है और यहाँ पे इस कबाब की खुशबू है ना बहुत ही ज़बरदस्त आ रही है। तो इस मसाले के साथ में आप एक बार इस कबाब को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इतनी ज़बरदस्त बनेगी ना कि आप इसे बार बार बनाना चाहेंगे। तो यहाँ पे Chicken Boti Kabab की जो रेसिपी दे रही हूँ मैं आपको, बहुत ही सिंपल और आसान है। कुछ भी नहीं करना, बस एक मसाला पेस्ट बनाना है, इसे मैरिनेट करना है और यूँ झटपट फटाफट ये बनाकर तैयार कर लेना है। देखिए कुछ टाइम हो गया है और ये एक साइड से बिल्कुल प्रॉपरली सिक चुका है, तो बस अदल बदल कर देना है इसकी साइड को, जिससे ये अच्छे से सिकती रहे इसी में। तो आप चाहें तो फ्लेम मीडियम रखें या फिर मीडियम लो पे रखकर इसे बिल्कुल अच्छे से सेक लीजिए, जब तक ये इस तरह के क्रिस्पी नहीं हो जाए और बहुत ही खूबसूरत सा कलर नहीं आ जाए इनके ऊपर। ऑल टुगेदर दस बारह मिनट हो जाते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे से सॉफ्ट और टेंडर हो गया है। मैरिनेशन में हमने इसको जो रखा है इसकी वजह से ये बहुत ही ईजिली कुक हो जाता है। तो बहुत ही जूसी सा सॉफ्ट टेंडर कबाब रेडी है। अभी हमें इसमें स्मोक देना है। लास्ट में दो मिनट फ्लेम हाई कर कर मैं इन कबाब्स को सेक ले रही हूँ, जिससे बोटियों के ऊपर अच्छा ग्रिल मार्क्स आ जाए। और जब ऐसा हो गया है तो इसके ऊपर अभी हमें चारकोल का फ्लेवर भी देना है, धुआं स्मोकी फ्लेवर देने के लिए। इस तरह से चारकोल बर्न कर लिया था और इसके ऊपर घी डालकर बस इसे ढक देना है, जिससे स्मोक बन जाएगा। जब तक कबाब में स्मोक आ रहा है, इस दरमियान में हम लोग एक डिप तैयार करते हैं, जिसके लिए मैंने पुदीना लिया हुआ है एक मुट्ठी। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ तीन चार लहसुन की कलियाँ, साथ में हमें दो हरी मिर्च डालनी है और इसमें थोड़ा सा नमक और इसमें हमने डालना है दही। दही यहाँ पे मैं हाफ कप ले रही हूँ और अब इन सारी चीज़ों को ग्राइंड करिए और आपकी ये डिप जो है रेडी हो जाएगी। तो इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालें, अच्छी सी गाढ़ी सी डिप रेडी हो जाती है, जो कि इस बोटी कबाब के साथ में बहुत ही जायकेदार टेस्टी लगती है। तो ये देखिए तब तक स्मोकी सा बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ गया है हमारे बोटी कबाब्स पे और इनको अब मैं इस तरह से प्लेट कर दे रही हूँ। तो बस इस तरह से आप भी कबाब का प्लेटर अरेंज कर सकते हैं। कुछ सैलड रखें काट कर और उसके साथ में ये डिप और साथ में तैयार स्मोकी बोटी कबाब। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को आप भी एक बार अपने घर पे झटपट बना लीजिए। अपने family friends, दोस्तों में, घर वालों, मेहमानों के साथ में, सबके साथ में शेयर ज़रूर कीजिएगा।
अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और हाँ, ट्राई करते हैं तो अपने वैल्यूएबल प्यारे प्यारे से फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। चलिए फिर इसी तरह से मिलती हूँ मैं नेक्स्ट टाइम एक नई धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपी लेकर आप सभी के लिए। अगर आपके पास में कोई भी सजेशन या फीडबैक है या रिक्वेस्ट है, रेसिपी रिक्वेस्ट, तो मुझे आप बता सकते हैं। मैं आपकी रिक्वेस्ट सुनूंगी और उसको जल्द से जल्द पूरा करने की ज़रूर कोशिश करूँगी। चलिए फिर मिलती हूँ मैं, तब तक अपना और अपनी फैमिली का रखिएगा बहुत सारा ख्याल, दुआओं में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.